Hello everyone, welcome to my YouTube channel pharma researcher. तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए Inorganic Chemistry से जो भी इंपॉर्टेंट synonyms एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं उसके ऊपर ये वीडियो लेके आया हूँ। तो इसमें वो सभी synonyms उनके फार्मूलाज के साथ जो है वो आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो पहला जो है वो है विट्रोल। तो विट्रोल जो है वो तीन मेन जो पूछे जाते हैं वो white vitriol, green vitriol and blue vitriol. तो इन पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जो वाइट विट्रियोल होता है वो होता है हमारा जिंक सल्फेट, ग्रीन विट्रियोल होता है ferrous sulphate and blue vitriol होता है। तो इसको जो याद करने की जो ट्रिक है तो वो काफ़ी इजी है। तो इसका जो हमारा फर्स्ट लेटर रहता है, जैसे कि वाइट में डब्ल्यू हो गया, ग्रीन में जी हो गया, ब्लू में बी हो गया, तो इसके नियर बाय जो भी हमारे अल्फ़ाबेट्स आते हैं उसके हिसाब से हम इसका जो केमिकल नेम है उसको याद रख सकते हैं। जैसे कि वाइट के साथ जेड, जेड एक्स वाई, तो जो लास्ट में डब्ल्यू के बाद में आता है वो होता है जेड। जी एंड एफ ये मोस्ट नज़दीक वाले जो अल्फ़ाबेट्स हैं उसमें green, G and F, G F से आप याद रख सकते हैं कि ग्रीन विट्रियोल जो है वो फेरस सल्फेट होता है एंड ब्लू विट्रियोल बी और सी अल्फ़ाबेटिक में एक साथ आने वाले, तो ये होता है हमारा ब्लू विट्रियोल कॉपर सल्फेट। इनके फॉर्मूलाज हैं। जिंक सल्फेट का होता है Z N S O four, ferrous sulphate का F E S O four and copper sulphate का C U S O four. Next हम चलते हैं quick lime and slaked lime. तो quick lime and slaked lime, lime से हमें याद रखना है ऑक्साइड, एंड जो हमारा क्विक एंड स्लेक्ड है इससे हमें इसके नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट से इसे याद रख सकते हैं। जैसे कि क्विक में फाइव अल्फ़ाबेट्स हैं एंड स्लेक्ड में सिक्स अल्फ़ाबेट्स हैं। तो इससे हम हाइड्रोक्साइड एंड ऑक्साइड का आइडिया लगा सकते हैं। जिसमें कम अल्फ़ाबेट होंगे वो ऑक्साइड में आ जाएगा, जिसमें ज़्यादा होंगे वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में आ जाएगा। तो जो क्विक लाइम है वो हमारा कैल्शियम ऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ। जो हमारा स्लेक लाइम है वो होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड उसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ एच टू। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, slaked lime and quick lime पर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि ये काफ़ी कंफ्यूजिंग भी रहता है, तो इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा जाता है। Then next चलते हैं हम baking soda, caustic soda and washing soda. ये तीन जो कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं उसके रिगार्डिंग है। बेकिंग सोडा होता है हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट, फॉर्मूला है N A H C O three. Caustic soda होता है हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसका फॉर्मूला है N A O H, and washing soda है सोडियम कार्बोनेट, जिसका फॉर्मूला होता है N A two C O three.
तो इसको याद रखने का एज सच कोई ट्रिक नहीं है, बट आप अल्फ़ाबेटिकली इसको याद रख सकते हैं। सोडा जब भी आएगा तो वो आपका सोडियम से रिलेटेड रहेगा, तो बेकिंग सोडा है तो वो सोडियम बाइकार्बोनेट, कॉस्टिक सोडा है तो वो sodium hydroxide and washing soda है तो वो सोडियम कार्बोनेट। जब हम बेकिंग सोडा की बात करेंगे तो बी एंड बी से हमें याद रखना है sodium bicarbonate and baking soda, तो उससे हम याद रख सकते हैं। इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three. Then caustic soda, इसका अल्फ़ाबेट हमें डिफरेंट होता है, सी का सी से मैच नहीं करता है, ठीक है। Like caustic soda sodium carbonate नहीं होता है, कॉस्टिक सोडा हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। देन वॉशिंग सोडा हमारा सोडियम कार्बोनेट होता है। इसको आप जितनी बार रिवाइज करते रहेंगे तो उतना जल्दी इजी इजीली याद हो जाता है, इतना मुश्किल नहीं होता इनको याद रखना। एक दो ट्रिक हैं, बेकिंग सोडा बी से बी मैच करना है लेकिन सी से सी मैच नहीं करना है। सोडा में तीन ही आते हैं, baking, caustic and washing soda, ठीक है। बी को बी से मैच करना है, सी को सी से मैच नहीं करना है। Baking soda sodium bicarbonate, caustic soda is sodium carbonate नहीं करना है। कॉस्टिक सोडा को सोडियम हाइड्रोक्साइड करना है एंड वॉशिंग सोडा को सोडियम कार्बोनेट। ये इनके फॉर्मूला है। N A O H sodium hydroxide काफ़ी सिंपल है, sodium carbonate N A two C O three. Then next आता है हमारा प्रेसिपिटेटेड चौक। तो प्रेसिपिटेटेड चौक जो है वो होता है हमारा कैल्शियम कार्बोनेट, जिसका फॉर्मूला होता है C A C O three. Then आता है हमारा कॉस्टिक पोटाश। तो कॉस्टिक पोटाश हमारा होता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, जिसका फॉर्मूला है के ओ एच। देन आता है हमारा एप्सन सॉल्ट, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये होता है हमारा magnesium sulphate M G S O four, इसका फॉर्मूला है। देन आता है हमारा ग्लोवर सॉल्ट। तो ग्लोवर सॉल्ट होता है हमारा sodium sulphate N A two S O four, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है ग्लोवर सॉल्ट एंड रोश में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा गया है। रोशल सॉल्ट हमारा होता है सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट, जिसका फॉर्मूला है K N A C four H four O six dot four H two O. तो रोशल सॉल्ट में एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि इसमें कितने नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो इसमें four number of water molecules रहते हैं। द नेक्स्ट पे चलते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा रिंगर्स इंजेक्शन। तो रिंगर्स इंजेक्शन हमारा होता है कंपाउंड सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन, ठीक है, एन ए सी एल आप इसका फॉर्मूला बोल सकते हैं।
ठीक है, कंपाउंड सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन को रिंगर्स इंजेक्शन कहते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हमारा होता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मिक्सचर, या फिर इसको हाइड्रेटेड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं। देन आता है हमारा यूसोल। यूसोल हमारा कॉम्बिनेशन है क्लोरिनेटेड लाइम का एंड बोरिक एसिड सॉल्यूशन का, इन दोनों का कॉम्बिनेशन यूसोल होता है। देन आता है हमारा आयोडीन टिंचर। तो आयोडीन टिंचर हमारा होता है weak solution of iodine. Iodine का वीक सॉल्यूशन जो हुआ है उसे आयोडीन टिंचर कहते हैं। देन आता है हमारा नेक्स्ट ल्यूगोल्स सॉल्यूशन। तो ल्यूगोल सॉल्यूशन हमारा होता है एक्वस आयोडीन सॉल्यूशन, ये gpat में भी पूछा गया था। देन नेक्स्ट आता है हमारा ड्राई आइस। तो ड्राई आइस को हम कहते हैं solid carbon dioxide, solid C O two. ये आपका जीके वाले क्वेश्चन में भी ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है या ड्राई आइस किसे कहते हैं, तो उसमें ऑप्शन आ जाते हैं different, liquid carbon dioxide, solid carbon dioxide या मिक्सचर कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसमें सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसे ड्राई आइस कहते हैं। देन जो हमारा टार्टर एमेटिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछा गया है, ई एस आई सी में, हिमाचल प्रदेश का जो pharmacist एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी एंड वेरियस डिफरेंट एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो टार्टर एमेटिक होता है एंटीमनी सोडियम टार्ट्रेट, जिसका फॉर्मूला है C eight H four N A two O twelve S V two. काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देन नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है हमारा ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? ब्लीचिंग पाउडर हमारा होता है क्लोरिनेटेड लाइम। ठीक है, अगर हम बात करें chlorinated lime and boric acid solution की, जो कि कम्बिनेशन है, वो होता है हमारा यूसोल। अगर कम्बिनेशन की बात करें, अगर अकेले क्लोरिनेटेड लाइम की बात करें तो वो होता है हमारा ब्लीचिंग पाउडर। देन आता है हमारा laughing gas. Laughing gas most of लोगों को पता होगा, नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग एन टू। देन आता है हमारा कैलोमल, है वो मर्क्यूरस क्लोराइड को कहते हैं, जिसका फॉर्मूला है H G two C L two. तो ये होता है हमारा कैलोमल। देन आता है हमारा एलम। एलम हमारा होता है potassium aluminium silicate. Potassium aluminium silicate को एलम कहते हैं। इसके फॉर्मूला पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका फॉर्मूला होता है के ए एल टू, फिर स्क्वायर ब्रैकेट्स में A L S I three O ten, then O H का होल ट्वाइस। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसका नाम इंपॉर्टेंट है एलम का।
देन आता है हमारा कोरेंडम। तो कोरेंडम जो है वो हमारा होता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिसका नाम होता है, फॉर्मूला होता है A L two O. Then आता है हमारा बोरेक्स। तो बोरेक्स को कहते हैं सोडियम टेट्राबोरेट, जिसमें ten number of water molecules होते हैं। फॉर्मूला होता है इसका N A two B four O seven dot ten H two. Then आता है हमारा बेंटोनाइट। बेंटोनाइट को सोप क्ले कहते हैं। एंड जो हमारा मेड्रल सॉल्ट है या फिर ग्राहम सॉल्ट जिसे कहते हैं, वो होता है हमारा sodium metaphosphate, N A P O three इसका फॉर्मूला है। देन अभी जो हमने अभी पढ़े हैं उसको एक बार दोबारा से रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहले हमने विट्रियोल का पढ़ा, तो विट्रियोल हमने तीन पढ़े, white vitriol, green vitriol and blue vitriol. तो ये तीन हमने पढ़े और इसमें हमने तीन इसके सॉल्ट पढ़े। एक था हमारा कॉपर, ठीक है, एक था हमारा जिंक एंड एक था हमारा फेरस, ठीक है। तो हमने कैसे याद रखा था कि जो अल्फ़ाबेट है, जैसे वाइट विट्रियोल है तो वाइट डब्ल्यू के सबसे नज़दीक वाला अल्फ़ाबेट कौन सा है हमारा जेड, तो जिंक आ जाएगा हमारा वाइट विट्रियोल। देन हमारा आ गया G, G means green vitriol. Green vitriol को हमने याद रखा था जी एफ से याद रख सकते हैं, या जी के सबसे नज़दीक जो है वो आता है अल्फ़ाबेट एफ, तो ये आ गया ferrous sulphate. Green vitriol is ferrous sulphate and B and C जो है वो सबसे नज़दीक आते हैं, तो जो ब्लू विट्रियोल है वो हमारा हो गया कॉपर सल्फेट। देन उसके बाद हमने पढ़ा क्विक लाइम। तो क्विक लाइम में एंड दूसरा था हमारा दूसरा था हमारा स्लेक लाइम, ठीक है, क्विक लाइम एंड, तो क्विक लाइम, लाइम से हमें याद रखना है ऑक्साइड, तो लाइम से हमने याद रख लिया ऑक्साइड। अब हमने अल्फ़ाबेट देखे, ठीक है, दोनों ही कैल्शियम के ऑक्साइड्स हैं। तो जो क्विक है जल्दी वाला, quick means calcium oxide, and जो स्लेक लाइम था वो भी कैल्शियम का ही ऑक्साइड था, लेकिन वो कैल्शियम का हाइड्रोक्साइड था, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ अल्फ़ाबेट देखे हमने, तो क्विक में है फाइव अल्फ़ाबेट्स, ऑक्साइड में भी हैं फाइव अल्फ़ाबेट्स, एंड स्लेक्ड में ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स हैं, तो जिसमें ज़्यादा अल्फ़ाबेट्स होंगे दैट इज़ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो वो हमारा आ जाएगा slaked lime is calcium hydroxide.
देन हम बात करें, एक इंपॉर्टेंट हमने देखा सोडा का, तो जो सोडा है वो हम सोडियम से रिलेट करेंगे इसको, ठीक है। सोडा इज सोडियम, सोडियम को मैं एन ए लिख देता हूँ, ठीक है। ये तीन सोडा आ गए। इसमें हमने एक पढ़ा बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा को B, caustic soda and washing soda, ठीक है। तो हमने सबसे पहले देखता, देखा था कि बी को बी से मैच करना है, that is sodium bicarbonate, B से बी को मैच कर दिया। सी को सी से मैच नहीं करना है, ठीक है। तो सी वाला दूसरे में चला जाएगा, सोडियम कार्बोनेट जो है वो वॉशिंग सोडा में आ जाएगा, ठीक है, वॉशिंग सोडा में आ जाएगा हमारा सोडियम कार्बोनेट। और जो बच गया दैट इज़ सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो वो हमारा आ जाएगा कॉस्टिक सोडा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। देन बात करूँ, एक आता है हमारा milk of magnesia. Milk of magnesia हमने देखा, तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हमारा होता है magnesium hydroxide mixture, magnesium hydroxide mixture होता है जो कि 7.5% जिसमें कंसंट्रेशन रहती है मैग्नीशियम की। इसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट है वो होता है हमारा लिगोल्स सॉल्यूशन, ठीक है, वो हमारा हो गया लिगोल्स सॉल्यूशन, जो कि हमारा होता है aqueous iodine solution. Aqueous iodine solution को लिगोल सॉल्यूशन कहते हैं। देन हमारा एक इंपॉर्टेंट आता है टार्टर एमेटिक। टार्टर एमेटिक हमारा होता है एंटीमनी, एंटीमनी सोडियम टार्ट्रेट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है टार्टर एमेटिक वाला, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे synonyms जो कि Inorganic Chemistry में यूज़ होते हैं। बाकी जो आप इसमें आपने वीडियो में देखे हैं जो लिख, लिखे हुए हैं, तो यहाँ से आप इजीली इनको याद कर सकते हैं। एक या दो बार इनको जब चेक करेंगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा इनको याद करना। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में जिसमें आपके लिए और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आऊँगा जो कि आपके एग्जामिनेशन में काफ़ी यूज़फुल रहेगी। सो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।